तो है गाइस वाट सब्सक्राइब बहुत ही बेसिक सी वीडियो ओने वाली है अमेस्फिट बेप्यू स्मार्ट वाच के उपर यह वीडियो में बेसिकली उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो या तो फर्स ताइम स्मार्ट वाच ओनर्स हैं या फिर वह जिनें confusion हो रही है अपनी Amazfit VPU स्मार्ट वाच को चार्ज करने में सं ग्र सिन्पल स्थी वीडियो में हम बहुत करेंगे कि आप कईशी स्मार्ट वाच को अपनी चार्ज कर सकते हो वीजीली सो गाइस लेट्स के इस वीडियो स्टाटीड So guys charging के लिए आपको कोई भी special requirement की जरुवत नहीं है साथ जीज़ आपके बास होंगी सबसे पहले आपको यहां से box में से अगर आपने अभी तक unbox नहीं करी है watch को So simply आपको यहां पे watch को यहां पे निकालना है And जहां से आप देख सकते हैं आपे 43% charging available है So guys charging cord निकालने के बाद आपको कुछ नहीं करना आपको सिर्फ simply अपनी watch के जो पीछे वाले part है So यहां पे यार आपको यह जो दो उपर और नीचे दिख रही है यानि कि एक यहां उपर और यहां नीचे जो आपको पिंस दिख रही है उसमें आपको insert करना है अपने charger का part So guys आपके charger में यह part होगा एक charging cord में Sorry मैं charger तीदिर से कह रहा हूँ तो यह part जो है यह आपको यहां पे connect करने है तो यह magnetic है तो जादा problem नहीं होगी जैसे कि आप देख सकते हो मेरा यह connect हो गया easily तो magnetic है और इसलिए अपने आप connect हो जाएगा So अब आपको जादा कुछ नहीं करना guys अब आपको जो दूसरा एंडेस charging cord का इसको आपको किसी charger से simple कोई भी charger जालेगा उससे connect करना है So for example मैं आपके एक vivo का अगर charger simple ले लेता हूँ तो यहाँ पर हम लोग करेंगे सबसे पहले इसको connect So guys ऐसे simply आप charger से connect कर सकते हो और जब आप charger को किसी socket में लगा के plug-in करोगे तो आपकी watch easily charge हो जाएगी So मैं एक मिनिट के लिए वो दिखा देता हूँ So guys जैसा आप लोगो को show easily clearly visible होगा कि watch में आपको charging का symbol दिखने लगा है So यहाँ मैंने simply कुछ नहीं कर रहा था मैंने बस इसे यहाँ से connect किया था जैसा मैं आपको दिखाया था दूसरा end जो है वो आप किसी भी charger से connect कर सकते So guys this was today's video and hope you liked the video and this video ने आपकी बहुत help करी होगी अगर आप कोई first time on owner है smart watch के आफिर आपको कोई problem आ रही हो तो कोई यार इतनी कोई बड़ी issue नहीं है बहुत लोगो problem पड़ती है So guys see you in the next one